तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung Galaxy की, या बोल सकते हैं Samsung मोबाइल की आपको Best Security Tips बताने वाला हूँ। उन टिप्स को कैसे फॉलो करेंगे, टिप्स क्या है, या बोल सकते हैं ये सेटिंग कहाँ पर है, कैसे उनको इनेबल करेंगे, तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ Best Security Tips. तो उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, सबसे पहले जाना है आपको अपने मोबाइल की सेटिंग पे। मोबाइल की सेटिंग पे जाने के बाद आप यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे, आपको एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पर बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी का, आपको दिख रहा होगा। आपको उसके अंदर जाना है, बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी वाले ऑप्शन के अंदर। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है गूगल प्ले प्रोटेक्ट, आपको दिख रहा होगा सिक्योरिटी के नीचे गूगल प्ले प्रोटेक्ट आपको एक ऑप्शन मिलता है, आपको उसके अंदर जाना है। जैसे ही आप उसके अंदर क्लिक करेंगे ये आपको ले जाएगा प्ले स्टोर पे, और यहाँ पर आप देख रहे हैं मुझे यहाँ पर बता रहा है नो हार्मफुल ऐप फाउंड। अगर आपके पास कोई भी अगर ऐप ऐसे दिख रही है जो कि हार्मफुल है तो आपको उसको अनइंस्टॉल करना है, अगर आपके यूज़ की नहीं है। और अगर आपको लगता है कि आपने डाउनलोड नहीं करी, ऑटोमेटिक हो गई, तो आप उसको डेफिनेटली अनइंस्टॉल कर दीजिए। और उसके बाद अगर आपको नहीं दिख रहा है यहाँ पर तो आप एक बार स्कैन भी कर सकते हैं, तो भी ये फाउंड करके बता देगा कोई ऐप्स आपके पास कोई इशू तो नहीं है, आप उनको यहाँ से डिटेक्ट कर सकते हैं। जो सबसे पहली जो सेटिंग थी वो ये थी, या बोल सकते हैं सबसे पहली जो टिप थी वो ये थी। आप देख रहे हैं मैंने यहाँ स्कैन कर लिया तो भी कुछ नहीं आ रहा। उसके बाद दोस्तों फिर आपको जो दूसरी बताने वाला हूँ उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको ये नीचे की तरफ स्वाइप करेंगे, नीचे की तरफ आना है आपको, यहाँ पर आपको जाना है बैटरी एंड डिवाइस केयर वाला जो ऑप्शन दिख रहा है आपको उसके अंदर जाना है। बैटरी एंड डिवाइस केयर, आप उसके अंदर जाएंगे। यहाँ पर जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल रहेगा यहाँ पर लास्ट सेकंड, या हो सकता है आपके मोबाइल में लास्ट दिख रहा हो डिवाइस प्रोटेक्शन के नाम से, आपको उसके अंदर जाना है दोस्तों। यहाँ पर अगर आपने इसको इनेबल करके रखा होगा तो आपको सेम ऐसा लेआउट दिख रहा होगा। अगर आपने इसको इनेबल नहीं करा हो तो आपको वहाँ से इनेबल करने को बोलेगा, आपको इसको इनेबल कर लेना है। आप यहाँ पर देख रहे हैं जैसे मेरे पास यहाँ पर तीन स्टेप दिखाता है। सबसे पहले पे अगर दिख रहा हो तो ग्रीन कलर मतलब कि आपके पास कोई ना कोई प्रॉब्लम है। सेकंड मतलब कि स्कैन करने की आपके पास ज़रूरत है। अगर थर्ड में आपका वहाँ पर एरो दिख रहा है ग्रीन कलर का तो मतलब कि आपके मोबाइल में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो जैसा कि मेरे पास यहाँ बता रहा है कि स्कैन नीडेड है, तो आपको सिंपल यहाँ पर करना क्या है, स्कैनिंग पे यहाँ पर ऑन फॉर स्कैनिंग वाले पे क्लिक कर लेना है। ऑटोमेटिक ये सारे आपके मोबाइल को स्कैन कर लेगा, या बोल सकते हैं जितनी भी आपके मोबाइल में ऐप्स इंस्टॉल्ड होंगी सबको ये स्कैन कर लेगा। उसमें से अगर किसी में भी कुछ प्रॉब्लम लगता है उसको, वो आपको वहाँ पर बता देगा कि भैया इस चीज़ में आपके उस मोबाइल में प्रॉब्लम है, तो आप उसको यहाँ से देख के रखिए। तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा क्योंकि ज़्यादा आपके मोबाइल में जितनी ज़्यादा ऐप्स होंगी, जितने ज़्यादा आपके मोबाइल में डेटा होगा, उसके हिसाब से ये वर्क करता है। तो उसको होने देते हैं। तो दोस्तों जैसे कि ये पूरी पूरी आपकी स्कैनिंग कंप्लीट हो जाएगी तो यहाँ पर आप देख रहे हैं मेरा सेकंड से अब थर्ड पे चला गया, ब्लू कलर का वहाँ पर चेंज हो चुका है कि मतलब कि नो थ्रेट पाउंड, कोई भी आपके मोबाइल में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये हो गई दूसरी आपकी टिप या सेटिंग। उसके बाद जो तीसरी बताने वाला हूँ दोस्तों, तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, वापस आपको अपने मोबाइल की सेटिंग पे जाना है। मोबाइल की सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ नीचे की तरफ वापस बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे जाना है। बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी वाले ऑप्शन के जाने के बाद आप नीचे आएंगे, सबसे नीचे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है अदर सिक्योरिटी सेटिंग, आपको उसके अंदर जाना है। अदर सिक्योरिटी सेटिंग के अंदर जाने के बाद आपको नीचे की तरफ आएंगे, आपको एक ऑप्शन मिलता है सिक्योरिटी पॉलिसी अपडेट, आपको इसको ऑलवेज क्लिक करके रखना है। मतलब कि जितनी भी नई सिक्योरिटी पॉलिसी आएंगी आपको उसको अपडेट करते रहना है, नहीं तो अगर आप इसको ऑफ कर देंगे तो वो आपको लेटेस्ट अपडेट नहीं करेगा सिक्योरिटी पॉलिसी के लिए, तो आपको इसको ऑलवेज टिक करके रखना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ बैक आना है आपको बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी वाले ऑप्शन के अंदर, यहाँ पर आपको मिलेगा सिक्योरिटी अपडेट वाला जो ऑप्शन है, आपको उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको इसको चेक कर लेना है अपडेट के लिए। अगर अपडेट है तो आपको उसको अपडेट करना है, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं। उसके बाद दोस्तों जो थर्ड फोर्थ बताने वाला हूँ, उसके लिए वापस आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे जाना है। इसमें जाने के बाद आप यहाँ पर ही आएंगे, नीचे की तरफ सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है गूगल प्ले सिस्टम अपडेट, आपको दिख रहा होगा गूगल प्ले सिस्टम अपडेट। आपको उसको क्लिक करके उसको चेक करना है कि इसमें कोई अपडेट पेंडिंग तो नहीं है। अगर अपडेट पेंडिंग है तो उसको आपको अपडेट करना है। देख रहे हैं जैसा कि वो दिखा रहा है your device is up to date, नीचे चेक फॉर अपडेट का ऑप्शन आ रहा है। जैसे तो यहाँ पर आपको चेक फॉर अपडेट पे क्लिक करना है। जैसे ही चेक फॉर अपडेट पे क्लिक करेंगे तो ये वापस चेक कर लेगा कि आपके मोबाइल में कोई गूगल प्ले स्टोर से लेके कोई अपडेट तो नहीं आया। अगर अपडेट आया होगा तो आपको उसको अपडेट करके रखना है। तो ये हमेशा याद रखना है कि आपको जितनी भी सिक्योरिटी पॉलिसी है उनको अपडेट करना है, आफ्टर वन वीक आपको उसको चेक करते रहना है। उसके बाद दोस्तों जो लास्ट बताने वाला हूँ वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके लिए आपको बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी के अंदर ही जाना है वापस। उसके बाद यहाँ जाना है आपको मोर बायोमेट्रिक सिक्योरिटी के अंदर, और यहाँ पर आपको मिलेगा बायोमेट्रिक सिक्योरिटी पैच। आपको इसको भी चेक करके अपडेट कर लेना है, इसमें कोई अपडेट पेंडिंग तो नहीं है। आप देख रहे होंगे जैसा कि यहाँ पर बताया biometric security patch the latest version is install, ये दोनों के लिए है, फिंगरप्रिंट और फेस रिकग्नाइजेशन के लिए दोनों का आपका लेटेस्ट अपडेट यहाँ पर है। उसके बाद दोस्तों एक और लास्ट वन है, वो लास्ट वन कह सकते हैं क्योंकि वो भी बहुत मेजर है। आपको अपने मोबाइल का ऑलवेज जो सॉफ्टवेयर अपडेट होता है उसको अपडेट करके रखना है, उसको पेंडिंग में नहीं रखना। सॉफ्टवेयर अपडेट को भी आपको करना है, उससे भी सिक्योरिटी इश्यूज रहते हैं। तो जब भी नया अपडेट आता है तो उसमें सिक्योरिटी को इम्प्रूव किया जाता है, तो आपको हमेशा अपने मोबाइल का सॉफ्टवेयर को भी अपडेट करके रखना है। दोस्तों यही जो लेटेस्ट या बोल सकते हैं यही जो बेस्ट जो मैंने आपको Security Tips बताया, उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ like ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने मेरे Subscribe नहीं किया दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम पेज फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you.